Dear students, <clears throat> first of all, very much good morning to all of you. हमारा जो यूनिट चल रहा है वह Internal Trade का, जिसमें हम लोगों ने फिक्स शॉप टॉपिक के अंडर लार्ज स्केल रिटेलर्स शुरू किया था। लार्ज स्केल रिटेलर्स के अंदर बेसिकली हम लोग टू टाइप्स के रिटेलर जो लार्ज स्केल के अंडर आते हैं। पहला था डिपार्टमेंटल स्टोर, वो हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। दूसरा था सुपर बाज़ार, वो भी हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। आज की जो ये वीडियो बनाई गई है वो लार्ज स्केल रिटेलर्स के अंदर, लार्ज स्केल रिटेलर्स के अंदर जो थर्ड टाइप्स आती है वो है malls, M A double L S, malls. <clears throat> उसके बारे में डिस्कस करेंगे और उसको डिटेल से यहाँ पर स्टडी करेंगे। So let us start the topic malls under the large scale retailers. Malls means a kind of shopping complex where varied types of products and services are available under one roof. In one or many building, there are many stores, shops, and they are connected to one another so that the customer can easily move from one store to another. In fact, it is the symbol of modernity. <clears throat> अगर हम मॉल की बात करें तो मॉल एक, एक टाइप का एक शॉपिंग कम्प्लेक्स टाइप का होता है, जहाँ पे बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के प्रोडक्ट और डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की सर्विसेज एक, एक ही रूफ के नीचे, एक ही छत के नीचे हमें number of, uh, products, variety of products and variety of services हमें अवेलेबल हो जाती है, कस्टमर्स को अवेलेबल हो जाती है। शॉपिंग कॉम्प्लेक्स और you can see the mall के अंदर जो है एक ही, एक ही छत के नीचे डिफरेंट डिफरेंट बिल्डिंग्स जो होती हैं या डिफरेंट डिफरेंट शॉप्स बोल सकते हो आप, वो आपस में इंटरकनेक्टेड होती हैं और जो कस्टमर्स हैं वो एक शॉप से दूसरी शॉप के अंदर बड़ा ईजिली विजिट भी कर सकता है, ईजिली विजिट कर सकता है और अपनी रिक्वायर्ड की, अपने रिक्वायर्ड का सामान, अपने रिक्वायर्ड का प्रोडक्ट वहाँ पर खरीद सकता है। साथ साथ मॉल्स के अंदर कुछ सर्विसेज प्रोवाइड करी जाती हैं, जैसे कि अगर आप कह सकते हो एंटरटेनमेंट की सर्विसेज, लाइक फूड्स की सर्विस, सर्विसेज लाइक पैकिंग की, पार्किंग की, हैंगआउट्स की, सिनेमा हॉल्स की, इस तरह की डिफरेंट डिफरेंट सर्विस, इस तरह की डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की सर्विसेज भी एक मॉल के अंदर, एक मॉल के अंदर एक छत के नीचे ही इस तरह की सर्विसेज भी प्रोवाइड की, प्रोवाइड की जाती हैं। अगर हम इन टोटलिटी बोलें तो मॉल्स जो है वो एक सिम मॉडर्निटी का सिंबल है, मॉडर्न आधुनिकीकरण का एक सिंबल है और इस तरह के मॉल्स बड़े सिटीज़ के अंदर, मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ के अंदर नॉर्मली मिलते हैं, लाइक जैसे दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, बेंगलोर, बॉम्बे, इन सब के अंदर हमें इस तरह के मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ के अंदर इस तरह के मॉल हमें आराम से मिल जाते हैं और यहाँ पर ये मॉल्स सक्सेस भी हैं। राइट, ओके, होपफुली आपको इसका मतलब समझ में आ गया होगा। Let us talk about the features of mall. सबसे पहली बात करते हैं big size retail shop. In fact जो मॉल्स हैं, अगर उनको ये कहें कि एक बहुत बड़ी रिटेल शॉप, अगर हम उसको ये नाम बोलें कि बहुत बड़ी रिटेल शॉप है तो ये गलत नहीं होगा। इनफैक्ट जो मॉल्स हैं उनका साइज़, एरिया और जगह बहुत ज़्यादा बड़ी होती है जहाँ पर ये एस्टेब्लिश किया जाता है। दूसरे पॉइंट की बात करें, दूसरी फीचर की बात करें, that is multiple services. मैंने आपको इसके मीनिंग में भी बताया था कि मॉल्स के अंदर नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स के साथ साथ नंबर ऑफ सर्विसेज भी प्रोवाइड की जाती हैं। एक कस्टमर वहाँ पर अपने प्रोडक्ट को ख़रीदने के साथ साथ अपने जो ज़रूरत का सामान उसको ख़रीदने के साथ साथ उसको फैसिलिटीज़ भी मिलती हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया था रेस्टोरेंट की फैसिलिटी मिल जाती है, सिनेमा हॉल की फैसिलिटी मिल जाती है, रेस्ट रूम की फैसिलिटी मिल जाती है, एंटरटेनमेंट की फैसिलिटी मिल जाती है। जैसे <clears throat> वहाँ पर डिफरेंट टाइप्स की गेम्स का भी एक स्टोर होता है जहाँ पे बच्चे डिफरेंट टाइप की गेम्स भी खेल सकते हैं, मतलब एंटरटेनमेंट की भी सर्विसेज वहाँ पर मिल जाती है। तो मल्टीपल सर्विसेज Malls के अंदर मिलती हैं। तो एक स्पेशल फीचर है Malls की कि मल्टीपल सर्विसेज वहाँ पर अवेलेबल होती है। तीसरा पॉइंट कहें तो सेंट्रली लोकेटेड। <clears throat> नॉर्मल जो Malls है उनको ऐसे एरिया में एस्टेब्लिश किया जाता है, ऐसी जगह पर एस्टेब्लिश किया जाता है जो हर व्यक्ति की अप्रोच में, मतलब नियर बाय द सिटी हो या सिटी के बीच में हो या नियर बाय द सिटी हो, ताकि maximum to maximum maximum to maximum customer वहाँ पर अप्रोच कर सके। Numerous good. <clears throat> In fact mall के अंदर हर तरह की वैरायटी जो है, हर तरह के प्रोडक्ट्स जो है मिलते हैं। इनफैक्ट जैसे कि अगर जो मेन की ज़रूरतें हैं, वुमेन की ज़रूरतें हैं, रिक्वायर्ड चीज़ें हैं, और चिल्ड्रंस के लिए रिक्वायर्ड चीज़ें हैं, हर तरह के एज ग्रुप में, mean to say childrens child age के लिए या आप कह सकते हो यंग एज के लिए या कह सकते हो ओल्ड एज के लिए, in fact all types of variety, all types of products are available under one roof in the mall. <clears throat> Next बाकी नेक्स्ट पॉइंट की बात करें, that is ownership. <clears throat> Malls के अंदर मैंने आपको बताया नंबर ऑफ शॉप्स होती हैं। अब यहाँ पे ये कोई ज़रूरी नहीं है कि उन सभी शॉप्स का एक ही मालिक है, नहीं। जी, मान लीजिए किसी मॉल के अंदर ट्वेंटी शॉप्स हैं तो ट्वेंटी शॉप्स जो हैं ट्वेंटी डिफरेंट डिफरेंट पर्सन्स को बिलोंग भी कर सकती हैं या एक पर्सन की दो तीन शॉप भी हो सकती हैं, बट ये होना कोई ज़रूरी नहीं है कि ट्वेंटी की ट्वेंटी शॉप्स एक ही पर्सन की ओनरशिप के अंडर काम कर रही हैं, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के ओनरशिप वहाँ पर काम करते हैं। इसका एक फ़ायदा कस्टमर को मिलता है कि जब डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के कस्टमर वहाँ, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के ओनर्स होंगे वहाँ पर हर शॉप के, तो डिफरेंट दो डिफरेंट डिफरेंट शॉप्स के बीच में अगर एक ही लाइन का बिजनेस कर रहे हैं तो उनके बीच में कॉम्पिटिशन अराइज हो जाता है और कंपटीशन अराइज होने से सामान जो है वो ठीक रेटों पर, कॉम्पिटिटिव रेटों पर कस्टमर को अवेलेबल हो जाता है। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें large scale advertisement. In fact जो एडवर्टाइजमेंट की बात करें तो Malls की जो है एडवर्टाइजमेंट बड़ी लार्ज स्केल पे करी जाती है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर्स को अट्रैक्ट वहाँ पर किया जा सके। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें huge investment. In fact mall को एस्टेब्लिश करना is not a easy task. Mall जो है वो बहुत कॉस्टली वेंचर है और बहुत ज़्यादा पैसा लगता है Malls को एस्टेब्लिश करने में। साइड बाय साइड अगर हम बात करें Malls को डेकोरेट करने में, Malls को डेकोरेट करने में, Malls को एस्टेब्लिश करने में एक बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट का काम है, बहुत ज़्यादा पैसा वहाँ पर लगता है। और साइड बाय साइड अगर हम कहें तो मॉल के अंदर जैसे हम सामान स्टोर करते हैं, उनकी स्टोरिंग में, सामान को स्टोर करने में या आप कह सकते हो सामान की वैरायटी अवेलेबल कराने में भी इन्वेस्टमेंट एक हाई इन्वेस्टमेंट का काम है। Now let us talk about the advantages of Malls. Advantages क्या है, फ़ायदा क्या है। सबसे पहले पॉइंट की बात करते हैं ईजी सिलेक्शन। एक मॉल के अंदर डिफरेंट डिफरेंट साइज, डिफरेंट एक प्रोडक्ट्स के different different size, colour, design, डिफरेंट डिफरेंट कॉस्ट पर जैसे जैसे चीज़ है वैसी कॉस्ट के ऊपर उसके डिफरेंट साइज़ होंगे, कलर होंगे, डिज़ाइन होंगे, सभी की सभी चीज़ें हमें एक ही प्लेस पर अवेलेबल हो जाती हैं। जब एक ही प्लेस पर एक चीज़ अवेलेबल हो जाती है, एक ही प्लेस पर एक चीज़ अवेलेबल हो जाती है, तो एक कस्टमर ईजिली उन सभी चीज़ों को अच्छे ध्यान से देखकर उसमें से अच्छे से आराम से सेलेक्ट कर सकता है। साइड बाय साइड एक कस्टमर को फ़ायदा ये भी है कि वहाँ पर उन सभी चीज़ों का आपस में कंपेरिजन भी कर सकता है और जो चीज़ वेल उसको सूटेबल है वो उसको परचेज कर सकता है। दूसरी पॉइंट की बात करें easy shopping. In fact mall के एक ही रूफ के अंदर डिफरेंट डिफरेंट शॉप्स अवेलेबल हैं, नंबर ऑफ शॉप्स अवेलेबल हैं एक ही रूफ के अंदर, एक ही छत के अंदर। तो कस्टमर एक शॉप से दूसरी शॉप पे इजीली विजिट कर सकता है और आराम से वहाँ पे अपने साम-, अपनी ज़रूरतों का सामान को सेलेक्ट कर सकता है, चॉइस कर सकता है। तो ईजी शॉपिंग वहाँ पर कस्टमर के लिए हो गई। थर्ड पॉइंट की बात करें, मॉल के पॉइंट से बात करें तो जितना भी मॉल के अंदर सामान की सेल होती है वो सारी ऑलमोस्ट कैश सेल होती है, क्रेडिट सेल का यहाँ पर कोई काम नहीं होता। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें, मल्टीपल सर्विसेज की बात करें तो एक मॉल के अंदर एक ही छत के नीचे डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की सर्विस प्रोवाइड करी जाती हैं, जैसे कि रेस्ट रूम की सर्विसेज हो गई, रेस्टोरेंट की सर्विस हो गई, सिनेमा हॉल की सर्विस हो गई, पार्किंग, पार्किंग की सर्विस हो गई, डिफरेंट टाइप्स की सर्विस जो है वहाँ पर अवेलेबल करवाई जाती है। ये सारे इसके एडवांटेजेस रहते हैं। Let us talk about the limitations of mall. देखो ये तो सिंपल सी बात है कि जब भी कोई चीज़ बनती है उसके सिर्फ फ़ायदा फ़ायदा नहीं होते, शायद उसकी कुछ लिमिटेशंस भी हो सकती हैं या होती भी हैं। तो अब जैसे हमने देखा मॉल के बारे में सारा स्टडी किया कि मॉल होता क्या है, मॉल की फीचर्स क्या हैं, मॉल के फ़ायदे क्या हैं, तो हम कुछ इसकी कमियाँ बताते हैं कि मॉल के कुछ वीकनेसेस भी हैं, लिमिटेशंस भी हैं, उसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहला पॉइंट है हमारे पास more running cost. In fact हर तरह की मॉडर्न फैसिलिटी एक मॉल के अंदर अवेलेबल कराई जाती है। जब हर तरह की फैसिलिटी अवेलेबल कराई जाएगी तो डेफिनेटली बात है कि उसकी कॉस्ट भी आएगी, खर्चा ही बढ़ेगा, जिससे कि एक मॉल को चलाने का जो खर्चा है, जो कॉस्ट है, वो इंक्रीज़ कर जाती है। दूसरे पॉइंट की बात करें मोर रनिंग कॉस्ट के, मोर रनिंग कॉस्ट के अंदर ही कि मॉल को जो है डेकोरेट करना पड़ता है, मॉल की एडवर्टाइजमेंट करनी पड़ती है, मॉल के अंदर स्किल्ड और unskilled number of variety of professionals appoint किए जाते हैं, जिसमें वेराइटी ऑफ प्रोफेशनल्स या आप कह सकते हो एम्प्लॉयज़ अपॉइंट किए जाते हैं, जो स्किल्ड भी हो सकते हैं, अनस्किल्ड भी हो सकते हैं। तो अगर हम इन सभी बात करें, लाइक डेकोरेशन की बात होगी, एडवर्टाइजमेंट की बात हो गई, स्किल्ड एम्प्लॉय की बात होगी, अनस्किल्ड एम्प्लॉय की बात होगी, तो इन सब ये सभी चीज़ें मिलकर एक मॉल की रनिंग कॉस्ट को इंक्रीज़ कर देती हैं। दूसरे पॉइंट की बात करें हाई प्राइसेस। नॉर्मली Malls की जो रनिंग कॉस्ट है वो एक छोटी शॉप को या छोटी रिटेल शॉप से ज़्यादा होती है। अब बट नेचुरल है कि जो रनिंग कॉस्ट है या कॉस्ट जो खर्चा कहाँ से निकलेगा, प्रोडक्ट से निकलेगा, जो प्रोडक्ट और सर्विसेज वो लोग सेल कर रहे हैं। तो बट नेचुरल Malls के अंदर जो प्रोडक्ट और सर्विसेज प्रोवाइड की जाती हैं उनकी जो कॉस्ट है, प्राइस है, वो मार्केट से अ लिटिल बिट हाई होती है। तो इसलिए ये भी हम ये भी कहा जाता है कि Malls भी नॉर्मली वो लोग विजिट करते हैं जो बेसिकली रिच क्लास सोसाइटी से बिलोंग करते हैं, मिडिल क्लास या बिलो मिडिल क्लास या पुअर सेक्शंस के लिए Malls नहीं होते। तो नेक्स्ट पॉइंट की बात करें डिफ़िकल्ट रनिंग। इनफैक्ट Difficult running. In fact malls के अंदर जो शॉप्स हैं वो नॉर्मली इंडिपेंडेंट हैं। इंडिपेंडेंट इन द सेंस कि हर शॉप का मालिक अलग-अलग है। तो यहाँ पर ऐसा भी हो जाता है कई बार कि एक ही मॉल के अंदर एक ही तरह की आइटम की दो या तीन या चार शॉप्स हो जाती हैं। तो जब तीन, तीन चार शॉप्स एक ही जैसी आइटमों की हैं तो बट नेचुरल है कि वो लोग अपने में शॉपकीपर ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर को अट्रैक्ट करने के लिए आपस में एक दूसरे से कंपटीशन करेंगे, और जब कंपटीशन करेंगे तो वहाँ पे उस तरह की शॉप्स को चलाना बड़ा मुश्किल भी हो जाता है। वहाँ पे उनको ऑपरेट करना, सर्वाइव करना, सस्टेन करना उन शॉप्स के लिए, अम, बने रहना बड़ा ही मुश्किल हो जाता है। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें, सिचुएटेड एट डिस्टेंस प्लेस। मैंने फीचर में इसकी बताया था कि मॉल्स जो है नॉर्मली सेंट्रली लोकेटेड होते हैं, या तो सिटी के बीच में होते हैं या सिटी के आसपास होते हैं, लेकिन ये हमेशा पॉसिबल नहीं हो पाता। रीज़न भी क्या है कि मॉल को एस्टेब्लिश करने के लिए एक बहुत बड़ा एरिया चाहिए, बहुत ज़्यादा ज़मीन चाहिए, लेकिन नॉर्मली इतनी बड़ी ज़मीन सिटी के बीच में या सिटी के बिल्कुल नियर बाय, सिटी के बिल्कुल नियर बाय मिलना बड़ा मुश्किल हो जाता है, जिसकी वजह से मॉल्स जो है कई बार मॉल्स जो हैं वो शहर से बाहर एस्टेब्लिश करने पड़ जाते हैं, जिससे कि मॉल को चलाना वहाँ पर मुश्किल होता है, क्योंकि ज़्यादा दूर होंगे शहर से तो वहाँ पे कस्टमर कम से कम कस्टमर वहाँ पर अप्रोच कर पाएँगे, राइट। तो these were the limitations of malls. So this video was totally about the malls. Hopefully आपको मॉल्स की ये वीडियो समझ में भी आई होगी, पसंद में भी आई, पसंद भी आई होगी। So at last I thanks to all of you.